हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पदबाद रहन करने के बाद आयोगय दक्षजेन ने कहा कि माननिय मुख्य मंतरी महादय ने जो गौसिवा की हमें जिम्मेदारी दी है हम इनको पूरी इमान दारी से निर्वहन करेंगे जैन ने मुखे मंत्री अशो क्यारोड का अभार प्रकट करते हुए कहा कि मुखे मंत्री ची हम पर विश्वास का जो जिम्मेदारी दी हम गौपालर मंत्री महोदे, उपादक्ष महोदे के साथ टीम भावनां से काम कर प्रदेश में निरास्तित गौवंश के सनवर्धन हे तू नंदी गौशालों को खोला जाएगा मुखे मंत्री महोदे गौवंश के सनरक्षन एवं सनवर्धन को लेकर गंभीर है इसको लेकर गौशालों में प्रती पश्चु अनुदान राशी में भी बढ़ोत्री की है इससे पहले आयोगे अधक्ष, उपाद्देक्ष समेर और गणमाने आथितियों ने गौवमाता की प्रतिमा की पूजा अर्चना की इस अउसर पर माननिय खान एवं गौपालन मंत्री प्रमोज जी जैन, कॉंगेस के वरिष्ट नेता वण एवं परैवन मंत्री माननिय हेमाराम जी चोधरी, श्रम एवं कार्थाना मंत्री माननिय सुखराम जी विश्रोही, वरिष्ट नेता शिप विधायक माननिय अमीन ख प्रजापत जसर मेर विधायक माननीय रूपाराम जी धंडे शेरगड विधायक माननीय मीना कवर गौपालन के निदेशक लाल सिंग जी बाड़ मेर जिला प्रमुक आध्रणीय महेंद्र जी चोधरी सभापती नगर परिशत दीपक जी माली पुर्व उप जिला प्रमुक ग प्रदान छोटू सिंग जी युवां कॉंग्रिस जिला देक्षर लक्ष्मन जी गोदारा एन एस युआ के जिला देक्षर राजेंद्र जी कडवासरा जिला परिश सदस्य नकताराम जी मेगवाल पार्शद वीपी सिंग मनोर जैन प्रविन सेथिया राजु सिंधी बाड मेर आगोर एडबकेट गोपाल सिंग जी राज़कुरोहित रगुनार सिंग पोट लिया मनोहर सिंग मारूडी सही तमाम लोगों क्यों पस्तिती रही जागरू टीवी के बाड मेर सिठाकरा मेगवाल की रिपोर्ट